अतीक अहमद से लेकर पीयूष जैन और ऐसे कई नाम हैं जो लोग शायद ही कभी भूल पाएंगे। आतंक की दुनिया में राज करने से लेकर मासूम से चेहरे के पीछे की खतरनाक सच्चाई तक। नमस्कार, आप देख रहे हैं CAPITAL TV की स्पेशल स्टोरी और मैं हूं आपके साथ राजप्रीत कौर। आज के इस स्पेशल स्टोरी में आपको बताएंगे कि कैसे एक मां की ममता इतनी बढ़ गई कि वो अपने बेटे के लिए जेल में ही चरस लेकर पहुंच गई। यही नहीं, POLICE भी तलाशी के दौरान हैरान रह गई। आखिर ऐसा क्या देख लिया POLICE ने? हर एक चीज से पर्दा उठेगा हमारी इस स्पेशल स्टोरी में। साथ ही बताएंगे ऐसे ही कुछ और मामलों के बारे में, तो बिना देरी किए चलिए शुरुआत करते हैं। गांजा तस्करी कर रहा था दरोगा, जेल में चरस लेकर पहुंची एक मां, तलाशी के दौरान हुआ बड़ा खुलासा। दरअसल उत्तर प्रदेश के BIJNOR जेल में बंद अपने गैंगस्टर बेटे से मिलने पहुंची उसकी अम्मी को लेकर हैरान करने वाला मामला सामने आया है। महिला 10 फरवरी 2024 की दोपहर जिला जेल में अपने गैंगस्टर बेटे से मिलने पहुंची थी। कैदियों से मिलने आने वाली महिलाओं की महिला POLICE तलाशी ले रही थी। तलाशी के दौरान जब महिला POLICE कर्मी ने उसके जूते उतरवाए तो उसमें से चरस का पैकेट मिला। इसके बाद महिला POLICE कर्मी ने इसकी जानकारी अपने उच्च अधिकारियों को दी। उच्च अधिकारी ने जूते से मिले चीज को देखा तो पाया कि पैकेट में करीब 10 ग्राम चरस है। आपको बता दें कि चरस प्रतिबंधित मादक पदार्थ है, इसकी खरीद बिक्री पर प्रतिबंध है। इसके बावजूद ये महिला इसे लेकर अपने बेटे को देने के लिए जेल पहुंची थी। इस महिला का नाम अमीर फातिमा है। ये तारिकमपुर निवासी जाहिद हुसैन की बीवी है। पूछताछ में फातिमा ने बताया कि उसका बेटा सावेज पिछले एक साल से जेल में है और वो नशे का आदी है, इसलिए उसके लिए वो चरस लेकर आई थी। हालांकि जेल के मुख्य गेट पर तलाशी के दौरान वो पकड़ी गई। जेलर रविंद्रनाथ ने फातिमा के खिलाफ संबंधित धाराओं में रिपोर्ट दर्ज कराई है। जेलर रविंद्रनाथ ने बताया कि अमीर फातिमा का बेटा सावेज एक गैंगस्टर है। उस पर हत्या, लूट, जानलेवा हमला, चोरी समेत 7 मुकदमे दर्ज हैं। अब उसकी अम्मी पर भी DRUGS आदि से संबंधित विभिन्न धाराओं में मुकदमा दर्ज करके उसका चालान कर दिया गया है। हालांकि बाद में उसे कोर्ट से जमानत मिल गई। बता दें कि दिसंबर 2023 में भी उत्तर प्रदेश के BIJNOR से एक ऐसा ही मामला सामने आया था। दरअसल एक महिला का बेटा संजू सैनी हीमपुरदीप थाने का हिस्ट्री शीटर है और पिछले एक साल से जेल में बंद है। उसे भी नशे की लत है। उसकी मां एक अन्य महिला को अपने साथ लेकर जेल में उससे मिलने गई थी। तलाशी के दौरान उसके पर्स से करीब 6 गोलियां बरामद हुई थी भांग की।
इन दोनों महिलाओं के खिलाफ POLICE ने कार्रवाई के लिए पत्र भेज दिया था। कहा जाता है कि वो पहले भी कई बार अपने बेटे को भांग लाकर दे चुकी थी। संजू सैनी हिस्ट्री शीटर बदमाश है। उस पर BIJNOR, अमरोहा और उत्तराखंड के हरिद्वार में भी कई मुकदमे दर्ज हैं। वो गिरोहबंदी अपराध करता है। इसी तरह कुछ दिन पहले इसी तरह की एक घटना सामने आई थी। राजस्थान के झालावाड़ जिले में गांजा की खेती का मामला सामने आया था। यहां मेहंदी के एक खेत में अवैध रूप से गांजा की खेती की जा रही थी। POLICE ने मेहंदी के खेत में लगे 15 पौधे से 11 किलोग्राम से अधिक मादक पदार्थ बरामद किया था। इसके साथ ही इस धंधे में शामिल एक शख्स को भी गिरफ्तार किया था। बता दें कि ऐसे कई मामले आए दिन सामने आते रहते हैं, जहां POLICE ऐसे मामलों में तगड़ा एक्शन लेती है। चलिए अब आपको गांजा तस्करी के ऐसे ही एक और मामले के बारे में बताते हैं। दरअसल कुछ समय पहले UP के जनपद बांदा में POLICE व एसओजी की संयुक्त टीम ने अंतर्राज्यीय अवैध गांजा तस्कर गिरोह का पर्दाफाश किया था। टीम ने लगभग 3 करोड़ कीमत के सूखे अवैध गांजे के साथ 5 तस्करों को गिरफ्तार किया था। बता दें कि इनके कब्जे से अवैध गांजे के परिवहन में प्रयुक्त की गई एक डीसीएम ट्रक व एक बोलेरो भी बरामद किया गया था। वहीं पकड़े गए सभी अभियुक्तों के खिलाफ बांदा गाजियाबाद में मुकदमे दर्ज थे। गांजे की भारी खेप पकड़ने के लिए POLICE टीम को 50,000 रुपए का पुरस्कार डीआईजी और POLICE अधीक्षक द्वारा दिया गया था। इस बारे में जानकारी देते हुए POLICE अधीक्षक अंकुर अग्रवाल ने बताया कि POLICE मादक पदार्थों की तस्करी करने वाले गिरोह के खिलाफ लगातार कार्रवाई कर रही है। इसी कड़ी में गिरवा थाने की POLICE और एसओजी टीम ने संयुक्त रूप से अंतर्राज्यीय गांजा तस्कर गिरोह का पर्दाफाश किया है। इस सिलसिले में 5 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। अभियुक्तों के कब्जे से बरामद हुए 620 किलोग्राम गांजे की कीमत 3 करोड़ रुपए आंकी गई है। उन्होंने बताया कि POLICE को सूचना मिली थी कि कुछ लोग थाना गिरवा क्षेत्र के ग्राम पतौरा मोड़ के पास अवैध मादक पदार्थ लिए हुए हैं तथा उसकी बिक्री करने की योजना बना रहे हैं। ये सूचना मिलने पर POLICE ने मौके पर पहुंचकर घेराबंदी कर 5 तस्करों को गिरफ्तार किया। डीसीएम और बोलेरो की तलाशी लेने पर करीब 620 किलोग्राम गांजा बरामद हुआ। अभियुक्तों से कड़ाई से पूछताछ में पता चला कि मुख्य अभियुक्त अरुण व मनीष उड़ीसा से बिहार व मध्य प्रदेश के रास्ते से अवैध सूखे गांजे की खेप लाते हैं तथा प्रदीप नागेंद्र नाथू यादव व उसका लड़का मंगल यादव बांदा और आसपास के जनपदों में इसकी बिक्री करते हैं। इन सभी अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया है, जबकि वांछित अभियुक्त मंगल यादव के गिरफ्तारी के प्रयास किए जा रहे हैं। POLICE अधीक्षक ने यह भी बताया कि इतनी भारी मात्रा में बरामद हुआ गांजा बांदा में कभी बरामद नहीं किया गया। पकड़े गए सभी अपराधियों के खिलाफ पहले से कई थानों में मुकदमे दर्ज हैं। साथ ही POLICE इनके नेटवर्क का पता करके उड़ीसा, मध्य प्रदेश और बिहार के तस्करों के खिलाफ कार्रवाई करेगी। पकड़े गए तस्करों के खिलाफ गैंगस्टर की कार्रवाई की जाएगी। इनके द्वारा जो संपत्ति अर्जित की गई है उसे भी ध्वस्त किया जाएगा। POLICE को मिली इस सफलता के लिए डीआईजी और POLICE अधीक्षक में POLICE टीम को 50,000 रुपए देकर पुरस्कृत किया गया है। वहीं कुछ समय पहले UP के गोरखपुर में एक दरोगा अपने साथी संग गांजा तस्करी करते हुए पकड़ा गया था। चलिए उसके बारे में भी आपको बताते हैं। दरअसल उसके पास से शाहपुर POLICE ने 33 किलो अवैध गांजा भी बरामद किया था। दरोगा अपने साथी संग नेपाल से गांजा मंगवाकर उसे यहां तस्करों को SUPPLY करता था। पकड़ा गया आरोपी दरोगा रविंद्र कुमार शुक्ला लखनऊ का रहने वाला है और वो गोरखपुर में समन सेल में तैनात था। इससे पहले आरोपी दरोगा महाराजगंज जिले में भी तैनात रह चुका है, जबकि उसका साथी कुलवीर सिंह तिवारीपुर इलाके के सूरजकुंड कॉलोनी का रहने वाला है। दरोगा अपने साथी के साथ एक अटैची और एक पिट्ठू बैग में चरस गांजा भरकर स्कूटी से SUPPLY करने जा रहे थे। तभी तभी असुरन पुल के नीचे उतरते ही POLICE ने दोनों को दबोच लिया। एनडीपीएस एक्ट के तहत केस हुआ दर्ज। शाहपुर POLICE ने दोनों के खिलाफ एनडीपीएस एक्ट के तहत केस दर्ज कर मामले की पड़ताल शुरू कर दी है। इस मामले की POLICE महकमे में काफी चर्चा हो रही है। वहीं घटना के बारे में एसपी सिटी कृष्ण कुमार बिश्नोई ने बताया कि गोरखपुर POLICE और इंटेलिजेंस के संयुक्त सहयोगी से दो अभियुक्तों को पकड़ा गया है, जिसमें एक गोरखपुर POLICE में तैनात है। इसके कब्जे से 33 किलो गांजा भी POLICE ने बरामद किया है, जिसकी कीमत करोड़ों में है। वहीं एसपी सिटी ने बताया कि पूछताछ में पता चला कि ये लोग नेपाल से तस्करी करते हैं और काफी दिनों से इस धंधे में लिप्त हैं। इनके खिलाफ एनडीपीएस एक्ट के तहत केस दर्ज कर लिया गया है और आगे की कार्रवाई की जा रही है। वहीं शाहपुर इंस्पेक्टर शशि भूषण राय ने बताया कि अपनी टीम के साथ गश्त पर थे, तभी मुखबिर से सूचना मिली कि मादक पदार्थों की तस्करी करने वाला गैंग गांजा की SUPPLY करने नक्को बाबा शाह की मजार से होते हुए असुरान की तरफ जाने वाला है। मुखबिर की सूचना पर घेराबंदी शुरू कर दी गई। तभी एक स्कूटी पर सवार दो व्यक्ति को आता देखा गया। जैसे ही POLICE ने उन्हें रोकने का इशारा किया, वो भागने लगे, लेकिन POLICE ने उन्हें दौड़ाकर दबोच लिया। अटैची और बैग में रखा था गांजा। बता दें कि जब चेक किया गया तो आरोपियों की स्कूटी के आगे एक अटैची रखी थी, जबकि पीछे बैठे शख्स ने पिट्ठू बैग लिया था। POLICE ने जब अटैची और पिट्ठू बैग की तलाशी ली तो उसमें गांजा मिला। POLICE ने गांजा अपने कब्जे में लेकर दोनों को गिरफ्तार कर लिया है। स्कूटी चला रहे आरोपी की पहचान तिवारीपुर इलाके के सूरजकुंड कॉलोनी के रहने वाले कुलवीर सिंह और पीछे बैठे आरोपी की पहचान लखनऊ के ओम नगर आलमबाग के रहने वाले रविंद्र कुमार शुक्ला के रूप में हुई है। बरामद गांजा का जब POLICE ने वजन कराया था, दरोगा रविंद्र सिंह के पास से पिट्ठू बैग में 10.490 किलोग्राम और कुलवीर सिंह के पास बरामद अटैची से 22.500 किलोग्राम यानी 33 किलो चरस गांजा बरामद हुआ। POLICE ने उसे जब्त कर लिया है। खैर, YOGI सरकार चुन चुन के अपराधियों को उनके किए की सजा देती आ रही है। कोई भी अपराधी POLICE और CM YOGI की पैनी नजर से बच नहीं सकता। हर गुनहगार को उनके किए की सजा मिलनी है। स्पेशल स्टोरी में आज के लिए बस इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV. साथ ही कमेंट करना ना भूलें। नमस्कार।